हलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताऊंगे इस लैप्टप को आउन किये बिना ही बायोस के से अपडेट के जाता है सबसे पहले इसमें आपको पेंड्राइब में ड्रैफ है डाउनलोड करना पड़ेगा जो वेबसेड है डेल.com और मैं पूरा लिंक आपको डिस्कृप्स मे तो आपको बायोस अपडेट नहीं होगा तो मैंने चार्जर पोर्ट को कनेट कर दिया यहां पर देख पाय रहे हैं यहां पर अब जो है इसका पावर बटन दबा के हम इसको ओन करेंगे लब्टप को मैं यहां पर जो पावर बटन है इसे दबा के और फिर एफट्वील दबाते रहेंगे धीरे जब तक कि बूट मेनो अप्शन खुल जाए देखिए हम पर बूट मेनों अप्शन कुल रहे है आप आप यहां पर देख पा रहे हैं यहां पर जो बायूस फ्लैस आपडेट लिखा हुआ है इस उप्सेंप पहले हम चलेंगे भायूस फ्लैस वह यह वाला है 3.2.0 तो यही वाला सिर्फ यह की बाइस मैंने डाउनलोड किया है इसलिए यह की सपोट कर रहा है इसमें दिख रहा है आपको इसमें क्लिक करके अब फिर हम यहाँ पर नीचे ओके कर देंगे देखिए अब हो गया ओके हो गया अब यहाँ पर बीइंग फ्लैस अपडेट जो है इसमें हम एक बार किलिक करके इसमें पर्मिशन मांगा जा रहा है डू यह वांट टू प्रोसेड प्रोसीड तो मैं इसको पर्मिशन दे रहा हूं देखिए अब यह बायो सब्डेट होना चलो हो गया अब आपको कुछ नहीं करना है बस इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए यह अपने आप डाउनलड पूरा होगा इंस्टॉल पूरा होगा और फिर आपको लिखा आएगा सक्सेस्पुल देखते हैं क्या क्या होता है आप पू देखिए यहां पर यह 100% कंप्लीट होने के बाद दुबारा 100% फिर से कंप्लीट हो रहा है यह देखिए हो गया फिर से अभी लगी पूरा सेटप अभी तयार गो रहा है जबी से देखिए यहां पर लिखा हुआ है रिपूटिंग सिस्टम अभी मेशीन रिस्टार्ट हो रहा है मतलब पूरा बाइस कंप्लीट होने के बाद यह अपने आप ही ओन हो जाएगा आपको कुछ नहीं करना है बस आप वह जो फ्लैस अपडेट जो मैंने लास्ट में क्लिक किया था बस आप उसी को आप करना है और बाद में यह अपने आप सब कुछ होगा देखे यह ओन हो गया अगर यह वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कामेंट में बताइए और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं अगले किसी वीडियो पर तब तक के लिए बाबाई